पता है अब जो हमारी यूटूब फैमिली है वो छोटी सी है पर उसमें भी अगर लोग आपसे पूछते हैं कि भाई विलॉक्स क्यों नहीं आ रहे हैं तो सही मैं यार यह बहुत ज़्यादा मोटिवेशनल होता है और वही कुछ चीज आपको आगे करने के लिए मोटिवेट करती है थैंक यू थैंक यू ऑल फो टैट जिस तरीके से सिक्के के दो पहलू होते हैं उसी तरीके से आज के इस विलॉप के दो पहलू रहेंगे हो सकता है कुछ लोगों को यह बहुत जादा पसंद आए और कुछ लोग मेरे पीछे टंडा हतोडा मोटोडा पतनी क्या-क् सच्चाई दिखाना बहुत जलूरी है आज हम कहीं जानी रहे हैं मैं आपको वहां लेकर जाओंगा जहां पर मैं रोज जाता हूं यानि चानी चौप कफी दिन से यार 120 fps वह नहीं है तो पेश है 120 fps में चानी चौप प्लव में चानी चौप बाहीं हाद यानी नहीं चानी खरी हैं मैं बाहीं हैं और मैं तो दोपी कोब आपको नहीं हैं वह नहीं है जहीं पिसमॉफ कैंगे है कर वहां है झाल झाल और भी बहुत कुछ है चानी चॉक में दिखने के लिए यार पर ड्यू प्रेसेंट कंडिशन आफ चानी चॉक और कोविड मेरी हिम्मत इतनी नहीं हो ही कि मैं कुछ और ज्यादा इस चीज को एक्स्प्लोर कर पाऊं कभी करेंगे फ्यूचर में जब सब कुछ सेटल डाउन ह हो जाएगा को विट तो ऐसे कुछ राही नहीं है कुछ लोगों के मास्क यहां पर होते हैं कुछ तो फैस्ट के लिए गले में पहनते हैं पता नहीं लोगों की सोच कैसी हो गई है पर इस चीज़ को जितना ज्यादा सीरियस लोगे उतना बढ़ी आ है थोड़ी दिर पहले हम पहुच गये हैं चानी चौक और हमारे साथ है बहुत पास परोजी परोजी का सीन जहां जाए कि नहीं है अगी कन्फीजन है वर मुझे लगता आप समझना जाएगा भाई पतंग इतना बड़ा फैन अभी भी यहां पर इनको डोर दिख रही थी पतंग डून रहे थे फ चारो तरफ ट्राफिक की ट्राफिक शुरू हो गया है यहां पर हम लोग अभी फिलाल चल रहे हैं अब तो पतनी इन्होंने रेट पत्ते से क्या बोलेंगे इसको यह रेड कारफेट की तरह इन्होंने बना दिया है एक्चुली यह जो था एक रस्ता था चानी चौक से भा पर्ष्टे से निकलता था पर फिलाल जो लग रहा है सीट कि वह यहे है कि आने वाले टाइम में मेरे साब से कोई वहिकल तो यहां से निकल नी भाएगा जो बैटरी रिक्षाज हैं और ऑटो रिक्सा हैं साइक्षव वगारा तो बोई चीज है यहां से निकल पाएंगी कि कि ये बनाया गया ही इसी तरीके से है चानी चौप में आने जाने के लिए जो में दो रस्ते हैं उनमें से एक ये था और दूसरा जो रस्ता है उसके जो हालत है वो कुछ ऐसे हैं यानि हर जंगा बुरा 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 और बुरा जाम है यह पिछले तीन साल से यह सब कुछ ऐसा ही चल रहा है जब से कंस्ट्रक्शन वक्ष्ट शुरू हो आ है जब से इतनी भूरी हालत है कि बस क्या बताऊं और इस समय तो डर इस चीज़ा लगता है कि यह इतना ज्यादा ट्राफिक है तो सोशल डिस्रेंसिंग कैसे मेंटेन होगी इतने ट्राफिक में बहुत ज्यादा प्रिशानी जहली बढ़ती है सभी को सभी को और सभी को क्या हाल है वह सब आपके सामने है एक्चली यह जो प्रोजेक्ट है लगबग तीन साल इसको हो गया है इन साल में इत इतना चोड़ा गली आ रहा तो पूरा हो जाना चाहिए था अभी तक पूरा नहीं हुआ है इसकी वज़े से जो है जो दुकंदान लोग है हमारे यहां पे सारे उनको बहुत जादा दिक्कत फेस करनी पड़ती है जो कस्टमर का फुटफॉल होता था भाई मुझ से पूछ चानी चॉप में मेरे साफ से जितना मुझे नौलिज है 4-5 प्रॉपर पारकिंग की जो स्पेस है वो अवेलेबल है एक तो जो है पारकिंग वो है आपकी रेट फॉर्ड के सामने एक दंगल मेधान की पारकिंग एक जो है क्रोथ मार्किट की पारकिंग हो गई और चौती जो है वो है शीजगन शुरुतवारे के सामने वाली पार्किंग जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है और उसको पार्किंग बनने में मेरे साथ से अभी भी तीन से चार साल लग जाएंगे अभी आप मुझे यह बार समझ नहीं आती कि जब आपको पता है कि यह हालात है एक इसी मार्किट है चानी चौक जैसी प्लेस तो आपने बिना पार्किंग का कुछ प्रॉपर इंतजाम करें यह कंज्रेक्शन वक्त क्यूं चेड़ा टाइम होए है 11 बचके पांच मिनिट और पर्ची से आपको पता लग गया होगा मैं डंगल मैदान की पार्किंग में हूं कि यहां के सीन्स कुछ ऐसे हैं यह देखो भई 11 बज़े ही पार्किंग जो है पूरी फुल हो चुकी है अब ऐसे पार्किंग फुल हो जाएगी तो जाहिर सी बात है बंदा कहां जाएगा जब पार्किंग में जगा नहीं मिलेगी वह आपाओ गया यहां पे है इसने वाली और जैसे से शाम बढ़ती रहेगी तूरी जो जगा है इसी तरीके से कार पार्किंग बन जाएगी इसे कहते हैं पार्किंग माफिया 20-20-30 रुबे में लोग अपनी गाड़ी पार्क कर जाते हैं उनकी सेटिंग्स होती हैं सारी पुलिस वालों से और इसी तरीके से ये जो सड़क है अभी कुछ टाइम में आपको जहां पे सारा जाम मिलेगा ऐसी एक जगा और है वो दिखाते हैं आपको चलो यह रही वो दूसरी जगा जिसके बारे मैं बात कर रहा था में रोड पे इतनी बुरी तरीके से पार्किंग हो रखी है और सबसे बड़ी बात है सामने पुलिस वाले का ऑफिस भी है क्या कहोगे इसको बाते सीधा मुद्धे पे जिसके कारण कुछ लोग मेरे साथ हो है एक्जैक्ट अमांट तो अभी भार आई नहीं है तो जो अंदाज है वो लगबाग इतना ही है तो वो बर्थ बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि अभी आपकी जो ट्राफिक के समस्य है वो सौट आउट बिल्कुल भी नहीं हो पाएगी इन फैक्ट और बढ़ जाएगी आपके होगे पार्किंग में खड़ा कर दो पर पार्किंग तो आपके बाद है नहीं प्लस जो और पार्किंग हो अलड़ी इतनी भरी जाती है सीजन के टाइम में तो और ज़्यादा लोग परिशान होते हैं तो कैसे सौट आउट होगी है ट्राफिक की प्रॉब्लम कर हम करें तो हमें पदा लगता है कि जो पहले यहां पर जाम लगता था उसके दो तीन में रिजन थे उनमें से एक यह था कि वह एक तो यह थोड़ा प्रॉपर कुछ बना नहीं हो था यहां पर रोड्स बहुत ही बेकार कंडिशन में थी प्लस दूसरा रिजन यह कि लोग हैं वहां पे साइडों में पार्किंग कर दे दे उसके कारण जो है पीचे से जो ट्राफिक आता था वो हॉल्ट हो जाता और जाम लग जाता था अगर इन चीजों को ध्यान में रखके इन चीजों पर फोकस किया जाता तो शायद इतना पैसा खर्षनी होता लोगों को इतनी ड वैंका वैपार इतना खराब नहीं होता अब क्या करें हमारे देश में डेघ्रप्awanों होती तो है भाइव पर वो सस्टेनेबल डवलप्मेंट होती नहीं है यह चीज में आप लोगे साथ शेर करना चाहता था आज और हिम्मत करके मैंने शेर कर दी इतनी बुरी हालात हो जाती है वही शॉप पोच्टे पोच्टे और वापीस घर आते आते कि वही रोट ऐसा लगता है कि किसी ना किस कि दिन कोवेट पकड़ लेगा क्योंकि शॉप पे हम लोग अपनी तरफ से पूरे प्रिकॉशन रखते हैं पर रोड पर प्रिकॉशन क्या रखोगे कोई खांस दे कोई चीख दे और शोशल डिस्टेंसिंग मेंटेंग ना हो पाए वहिकल्स में भी आदमी मोटर साइकल प हुआ तो यार इसको शेयर जरू कर देना क्योंकि पहली बार मैं किसी चीज को दिन से जाओंगो कि आप शेयर करो क्योंकि एक जैन्मन थाट थी मेरी और अगर यह थाट सबके सामने पोच जाती है तो होफुली जो हो चुगा उसको तो हम ठीक नहीं कर सकते पर आगे जो हो करने आएंगे तिल देन टेक केर टाटा बाई बाई जो है अब देख लोगों ने अनटराइस पारकिंग बना रखी है कोई भी पुलिस वादा नहीं कहता है वैसी सड़क बहुंच जादा चोड़ी है और और चोड़ी यह लोग कर रहे हैं